प्राइज क्लास के प्राइज के बैद प्राइज के बिए प्राइज के रहा है थे हम लोगों ने फ्रेज प्लेस्मेंट के प्राक्टिस किये थे आज के सेशन में भी हम बहुत सारे अलग-अलग तरह के क्वेश्ट करने वाले हैं स्टूडेंस प्लीज इस वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए आप लोग बहुत सारे टेलिग्राम चैनल्स पे हैं फेस्बूक चैनल्स फेस्बूक ग्रूपस पे हैं तो जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे कि हम क्लास को स्टार्ट कर सके हैं त्लीज आ और आपको definitely हर एक क्लास अटेंड करनी चाहिए. This is about me. My name is Nimisha Vansal. I have more than six years experience in teaching. Teaching is my passion and it is my mission to make English the easiest subject for all of you. So this is my profile. अगर Unacademy पे मेरी profile आप लोगो ने अभी तक फालो नहीं की है तो कर दीजिये. क्योंगी बहुत सारी important चीज़ें मैं वहाँ पे भी discuss करती हूँ. Basically Unacademy एक बहुत अच्छा platform है. और in fact Unacademy Plus पे आपको इंडिया के top educators, इंडिया के हमारे जितने भी सबसे अच्छे educators हैं. अगर मैं banking section की ही बात करती हूँ. तो जितने भी हमारे best educators हैं वो सारे के सारे Unacademy Plus पे हैं अब और सारे के सारे आप लोगों के लिए courses लेके आते रहते हैं. मेरा भी एक course चल रहा है complete English for IBPSPO, pre plus means. जिसमें मैं आप लोगों को सब कुछ कवर करवाने वाले हूँ. starting from grammar, practice questions, previous year questions, vocabulary, then आपकी quizzes होंगे, आपकी doubt sessions होंगे, descriptive section, essay, letter, सारे की सारे चीज़े, comprehensive course मैंने भी, I have also started it और रात को 9 बजे सारे 10 बजे मैं रोज पढ़ाती हूँ. तो अगर अभी तक आप लोगोंने Unacademy Plus का subscription नहीं लिया है, then you should definitely and definitely take that subscription. बहुत ही, बहुत ही economical cost पे आपको इस subscription मिल जाता है, अगर आप लोग 12 months का subscription लेते हैं, तो आपको बहुत कम price पढ़ता है, केवल और केवल 417 rupees पर मन्त का आप लोगों इस subscription पढ़ता है, और आपको सब कुछ यहां पर मिल जाता है, आपको test series मिल जाती है, आपको doubt sessions मिल जात हैं, आपको इंडिया के best educators के सारे के सारे courses मिल जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक subscription से, सारे के सारे subjects इस subscription से मिल जाएंगे, तो 12 months का subscription आप लोग ले जिए, मेरा suggestion यही रहता है कि हाँ, अगर बहुत dedicated way में banking की preparation कर रहे हो, then you should definitely take this subscription, यह code definitely याद रखना जब भी subscription आप लेते हैं NB Live, 10% discount आपको मिल जाएगा, जब आप यह code लगाओगे, remember this code, the code is NB Live, Nimisha Bansal NB and Live, live is for life classes, NB Live code हमेशा और हमेशा याद रखना, जब भी subscription लोगे, आपको 10% discount, definitely or definitely मिल जाएगा, अगर आप 24 months का subscription लेते हो, तब भी 10% discount मिल जाएगा, मतलब आप कोई भी subscription लो, जाहे 1 month का जाहे 3 months का, जाहे 6 months का, जाहे 12 months का, 10% discount तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, बट मेरा solution जनरली यह रहता है, क्योंकि हम exam की तेयारी पूरे साल करते हैं, तो best हमारा 12 months का subscription रहता है, now let's get started, अब आज का session हम start करते हैं, बहुत सारे questions प्राक्टेस करने वाले हैं, बहुत सारे questions की strategy स समझ में आए, बहुत अच्छे से प्राक्टेस हो जाए, तो क्या सभी लोग ready है, is each and every one of you ready, I hope yes, each and everyone is ready, so let's start the session now, this is about the strategy, सबसे पहले तो हर एक तरह के questions जो हम करते हैं, हर तरह के questions के कुछ ना कुछ strategies होती है, we have certain strategies, सबसे पहली important चीज़ क्या होती है हमारे लिए, कि हम directions को पढ़े, directions में समझें क्या लिखा हुआ है, और directions को पढ़ने के लिए हमें 10 से 15 सेकेंड्स देने चाहिए, उससे जादा हमें directions को देना नहीं चाहिए, उसके बाद हम question solve करेंगे, और जब भी हम question solve करते हैं, एक important चीज़ क्या होती है student, and that important thing is tone, आपको हमेशा ये identify जरूर कर चाहिए, चाहे आप reading comprehension कर रहे हो, चाहे आप close test कर रहे हो, चाहे आप para completion कर रहे हो, चाहे आप para fillers कर रहे हो, एक important चीज़ जो आपकी हर बार मदद करेगी, हर बार आपको benefit देगी, और वो important चीज़ है tone, आपको tone पता हुनी चाहिए कि sentence की, उस paragraph की, उस passage की, उस close test की tone क्या ह है ॉन आपको कैसे पता चलते है टो लालको पता चलती है फिघलप से वर्ड से कैसे आपको दिख रहा है एक वर्ड और खाए वर्ड पता है अहुं आप लोगों को इतना तो सारे के सारे students को याद है कि मैला का मीनिंग बैड होता है इसका मतलब malicious जो word है वो negative tone शो कर रहा है malicious word का मीनिंग होता है even बहुत बुरा तो words की help से हम passage की sentence की हर किसी की tone को identify करते हैं और tone के हिसाब से हम fill करते हैं कि उस black में क्या आएगा तो tone के लिए हमारी vocabulary important होती है और strategy के लिए हमारी practice important होती है so let us, अचे एक और word बताओ मुझे मैं आपको बता है मैला का मीनिंग bad होता है I want to check you right now कितने words कुई कौई कौई सा ऐसा student है जो मुझे बता सकता है दो और root words जिन दोनों root words का मीनिंग बुरा ही होता है I am asking you for two more root words और उन दोनों के दोनों root words का मीनिंग bad ही होता है I think बहुत सारे बच्चों ने मुने सही answer दिया होगा क्यूंकि आपकी vocabulary शामको छे बजे वाली अरे class से बहुत strong हो चुकी है CACO और दूसरा क्या था ACR ACR, CACO और मैला तीनों words का मीनिंग क्या होता है तीनों words का मीनिंग होता है बहुत खराब, बहुत बिटर, बहुत बुरा चले, अब हम questions पे आजाते हैं Let us come to the questions This is question number one on your screen And I will be giving you one minute timer for this question Directions को पड़ो, question को attempt करो and tell me the right answer Everyone and your time starts now Let us go okay so the time is up time over ho chuka hai let us look at the answers and let us try to understand मुझे पता है बहुसा है बच्छों रहे एकदम सही answer दिया होगा सबसे पहले तो हमने directions पढ़के क्या समझ में आया सबसे पहली चीज जो हमें समझ में आई कि हमें incorrect part नहीं बताना है हमें कौन सा part बताना है जिसमें कोई भी error नहीं है हमें correct part बताना है हमें incorrect part नहीं बताना है चलिया बिस question को पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है recognizing the corruption prevailing in 2004 2004 में जो corruption हुआ था उसको समझते हुए उसको जानते हुए Supreme Court ने क्या पास किया एक order पास किया बिसमें private contractors को banned किया जा रहा था from being suppliers कि private contractor suppliers नहीं बन सकते किस चीज के लिए integrated child development scheme के लिए and encouraging the government और उसमें क्या क्या जा रहा था उस order में क्या क्या जा रहा था उस order में government को encourage क्या जा जा था to employ local village organizations क्या यहाँ पे कुछ गरबड लगी किसी को to employ local village organizations employee क्या होता है employee तो एक noun होता है राम is an employee, राम क्या है employee है employee तो noun होता है तो यहाँ पे employee कैसे आ गया to dash, to के साथ तो verb की first form आती है हम सभी को पता है to के साथ तो verb की first form आती है या v1 plus ing आता है but to के बाद noun तो बड़ा जीब सी चीज हो गई है यहाँ पे तो verb आईगी और employee की verb क्या होती है what is the verb for employee employee को क्या किया जाता है employee को employ किया जाता है that means यहाँ पर error है D is wrong चल यह आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं local village organizations, mahila mandals और SSGs और कहीं भी मुझे error नहीं मिला मुझे केवल ओ केवल D में error मिला but error तो बताना ही नहीं ता सही वाले बताने थे तो right answer क्या हो गया option number D is the right answer A भी सही है, B भी सही है, C भी सही है, E भी सही है बस गलत वाला कौन सा था option number D कितने students का सही निकला I hope बहुत सारे बचों का सही निकला होगा चले, let us move to the next question on our screen और यह रहा अगला question हमारी screen पर इसमें भी यहीं बताना है कौन-कौन से correct है चले, try this question everyone बताना है Okay students, the time is up Time over हो चुका है, let us look at this question Now क्या लिखा हो है The enhanced autonomy of them institutions The enhanced autonomy of them institutions यह them भी गलत है Is enabled इसके साथ का भी verb की first form तो आती ही नहीं है इसके साथ यह तो V1 plus ING आता है यह work की third form आती है Is done, the work is done यह I am doing, she is doing the work इसके साथ यह तो वर्ब की first form आएगी यह verb plus ING आएगा यह भी गलत है Them two hired, two के साथ कभी भी verb की second form है, third form नहीं है Two के साथ यह तो वर्ब की first form आएगी यह V1 plus ING आएगा यह भी गलत है And offer their emoluments That might offer their emoluments यह offer them emoluments उनको दिया जाएगा पैसा यह उनका पैसा offer किया जाएगा अजीब सी बात है, यह भी गलत हो गया Be different from the emoluments of a Indian staff आई वावल साउंड, वावल साउंड है Indian, वावल साउंड है मतलब यह भी गलत हो गया इसका मतलब क्या है What is the right answer? The right answer is option number E All aren't correct कितने students का सही निकला आएगा बहुत सारे बच्चों का सही निकला होगा चलिए, let us move to the next question now और यह रहा अगला question हमारी screen पे and students, this is the timer for all of you Okay, so the time is up Time over, let us look at this question now Students, please this video को शेर कर दो बहुत काम स्टूडेंस है तो वाच कर रहे है Please this video को शेर कर दो So that we get a lot of students over here What should young children in Aganwadi centers be fed? Aganwadi centers में बच्चों को क्या खिलाया जाना चाहिए As supplementary and nutrition Supplementary means additional nutrition किस तरह Is once again, एक बार फिर से scanner के अनर आगया मतलब फिर से इस चीज को देखा जा रहा है फिर से इस चीज को scan किया जा रहा है Arising from a different of opinion Arising from a different of opinion यह जो different word है, यह क्या है? यह तो different जो है, एक adjective है यहाँ पर तो noun आना चाहिए तो different की noun कैसी क्या होती है? It is difference तो different of opinion नहीं आएगा difference of opinions आएगा इसका मतलब यह वाला पार्ट गलत है आगे दिखते हैं Between the needy Iyog and the Ministry of Women and Child Development मतलब मुझे किस में error मिला है? D वाला error है तो मतलब बाकी सारे सही है तो answer क्या हो गया? Option number D is again the right answer Only A, B, C and E बाकी के सारे एकदम सही है K वल औ केवल D गलत है I hope सभी के सभी students को चीज़ें एकदम crystal clear होती जा रही है और कोई भी doubt नहीं है किसी भी student को Let us move ahead अगले question पर आते हैं अब question idioms or phrases के start हो चुके है आपको sentence को देखके idiom or phrase का सही meaning बताना है Everyone try this answer Idiom of phrases equation के लिए I will be giving you 30 seconds Okay, so the time is up Time over हो चुका है Let us look at this question now क्या लिखा हुआ है If we don't offer a good price for the house now अगर हमने अभी भी उस घर के लिए सही अच्छा price नहीं बोला We will probably miss the boat हम boat को miss कर देंगे Miss the boat एक idiom होता है जिसका meaning क्या होता है Boat को miss कर देना मतलब हम late हो गए हम late हो गए इसलिए हमने boat को miss कर दिया Boat वहां से निकल गई हम late हो गए इसका मतलब क्या है We have acted late So what is the right answer Option number two is the right answer Miss the boat का meaning I hope अब सभी को हमेशा के लिए यार दो जाएगा Miss the boat का meaning क्या होता है Late act करना किसी चीज में देरी हो जाना If you do not work hard now You will probably miss the boat अगर आप अभी मेहनत नहीं करेंगे तो आप boat को miss कर देंगे मतलब क्या है आप late हो जाएंगे क्योंकि IVPSPO में 60 days से भी कम अब बचे है बहुत जादा दिन नहीं बचे है चरिए अगले question पर आते हैं ये रहा हमारा अगला question स्क्रीन पर और ये राज सारे students के लिए time है okay so the time is up let us look at this question now after breaking his hand Gordon's dream to play professional basketball went up in smoke धुए में उड़ गया उसका dream धुए में उड़ गया मतलब went up in smoke का मतलब क्या हो गया खतम हो गया बरबाद हो गया डिस्ट्रॉय हो गया तो ऐसे idioms को link करकर के पड़ो गया हमेशा के लिए idioms जाद हो जाएंगी और prelims में idioms आप से पूछी जा रही है इसलिए मेरा motive था कि मैं आप लोगों को ऐसा questions भी करवाओ क्योंकि ऐसे questions बहुत जल्दी आपको बहुत सारे marks दे जाते हैं time तो लगता नहीं ऐसे questions में और marks बहुत जल्दी जल्दी गेवन हो जाते हैं तो went up in smoke का meaning क्या हो गया कहना है से destroyed कितने बचे इस बात से agree करते हैं यस मैं मगर हम ऐसे पढ़ेंगे sentences की help से idioms और इसे questions की help से तो हमें और अच्छे से आद हो जाएंगे हमेशा के लिए went up in smoke का मतलब क्या हो गया the meaning is destroyed चले लिए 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 अगला question screen पे और यह रहा सारे के सारे students के लिए टाइमर okay so the time is up let us look at this question now क्या लिखा है she cooks and bakes when she needs to let off some steam उसके अंदर कुछ emotion था उस emotion को दुए में ओडाने के लिए उस emotion को बाहर निकालने के लिए उस emotion से बचने के लिए वो क्या करती है what does she do she cooks and bakes तो let off some steam idiom का meaning क्या हो गया what is the meaning the meaning is to get rid of some strong emotion उसे बहुत तेज गुस्सा आ रहा था उस गुस्से को निकालने के लिए या उस गुस्से से बाहर आने के लिए वो क्या करने लग गई she started cooking she started baking to let off some steam let off some steam का meaning क्या है to get rid of some emotion आप जोग पढ़ाई करने लग जाते है अब को बॉस्सा आता है होटा इसा नहीं cling duo है मैं पढ़ाई तो बाती मत करो चाहे कैसी भी फीलेंग हो पढ़ाई करने का मन कभी भी नहीं कर सकते नहीं को चलिए अगले क्वेस्टिन पर आते हैं यह रहा अगला question आप लोगों की screen पे और यह रहा आपका timer okay so the time is up time over हो चुका है let us look at this question now क्या लिखा हुआ है creativity is something that anybody who is remotely original जो original है तो creativity उसको क्या करनी पड़ेगी उसको बहुत-बहुत fiercely guard करनी पड़ेगी बचानी पड़ेगी कि उसकी कहीं creativity चलीना जाए passionately बहुत passionate के साथ उसके creativity अपने पास रखनी पड़ेगी because people just want you to be क्योंकि लोग आपको क्या चाहते हैं लोग क्या चाहते हैं आप कैसे रहो run of the mill run of the mill मतलब एक mill है imagine करो एक mill है हर कोई भाग रहा है हर कोई भाग सकता है वहां तक उस mill की दौड में कोई भी लग सकता है तो क्या answer हो जाएगा कैना इसे ordinary क्योंकि लोग चाहते हैं कि आप ordinary रहो तो आपको अगर creativity आपने अपने अंदर लाई है तो आपको उसे बचा के रखना पड़ेगा you'll have to safeguard it run of the mill का meaning सभी के सभी बच्चे बोलेंगे students जब आप बोलते हैं तो चीज़ें आपको याद होती है run of the mill का meaning क्या हो गया something which is very ordinary ऐसी चीज जो क्या है ऐसी चीज जो ordinary है run of the mill ordinary run of the mill means ordinary very good let's move to the next question now यह रहा अगला question और यह रहा आप लोगों के लें टाइम okay so the time is up let us look at this question now क्या लिखा हो है the boy turned a deaf ear boy ने कैसा ear turn कर लिया deaf ear deaf ear turn करने का मतलब क्या है उसने अपने कान को deaf कर लिया मतलब उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा मतलब जो भी उसके कानों में आ रहा है वो उसको कोई भी attention पे नहीं कर रहा to the pleadings of all his well-wishers क्या आजाएगा answer did not pay any decision turn a deaf ear means you have made yourself deaf that means whatever they are saying you are not paying any kind of attention to it the meaning is did not pay any attention the right answer is option number D I hope students आप लोग के answers आज बहुत साले सही निकल रहे होंगे और आप लोग के अंदर बहुत confidence develop हो रहा है चलिए इसी confidence को बढ़ाते हुए अगले question की तरफ हम चलते हैं और ये रहा सभी बच्चों के लिए time हो और ये निकलते हैं Okay, so the time is up. Let us look at this question now. At a party, he is always in high spirits. एक party में वो हमेशा high spirits में होता है. वो हमेशा बहुत है. हमेशा वो बहुत cheerful होता है. हमेशा वो बहुत gleeful होता है. हमेशा वो euphoria की state में होता है. याद करो euphoria word हम सभी ने पड़ा था. A state of happiness, a state of excitement when a person is in high spirits. High spirits का मेनिंग क्या हो गया? Cheerful. पार्टी में वो हमेशा और हमेशा cheerful रहता है. Let's move to the next question now. ये रहा अगला question आपकी screen पे और ये रहा आप लोगों के लिए timer. Okay, so the time is up. Let us look at this question now. Rohit had to search high and low before he could find his scooter की outside. High and low, high B or low B. High जगा भी, low जगा भी. मतलब साधी की साधी जगा, high and low का मीनिंग क्या हो गया? High and low का मीनिंग हो गया है everywhere. Rohit को हर जगा, high and low, हर जगा उसे अपनी स्कूटर की सर्च करनी पड़ गई. The right answer is option number 3. Students, we are done with 10 questions. We are done with 10 questions. We are done with 10 questions. Tell me your scores in these 10 questions and in that time, this is the next question on your screen. Okay, so the time is up. Let us look at this question now. The National Human Rights Commission is all bark and no bite. All bark and no bite. जो गरचते हैं वो बरसते नहीं. मतलब जो बोलते जादा हैं वो आक्शन भाथ कम करते हैं. Actions speak louder than words, but these people only depend upon words. They do not result or they do not show their actions. So, all bark and no bite का meaning क्या हो गया? Low on action, कोई भी action नहीं है. Sentence के लिखा है, जो NHRC है, वो उसके कोई भी actions नहीं है. क्योंकि उसके बास कोई authority ही नहीं है, कि वो उन लोगों को कुछ क्या कर सके, penalize कर सके, उन्तों कोई penalties लगा सके. So, the right answer is option number three. Low on actions. चलिए, अगले question पर आते हैं. ये रहा अगला question आपकी screen पर. And this is the timer for all of you. पर आते हैं. Okay, so the time is up. Let us look at this question now. क्या लिखा हुआ है? Being a student with a technological background. मैं एक ऐसा student with a technological background है. And I'm sure, यहाँ पर बहुत सारे students ऐसे होंगे, जिनका technological background होगा. Banking examinations की preparation जलरी बीटेक वाले जयादा करते हैं. The concepts of balance of payments, macroeconomics, statement of loss, profit, liability, assets. कि सारे economic की टर्मस हैं, मेरे लिए क्या है, मेरे लिए ग्रीक है, भी मुझे ग्रीक नहीं आती. यह मेरे लिए ग्रीक है, मतलब क्या है, यह मेरे लिए क्या है, यह मेरे लिए क्या है, they are very complex for me. The right answer is complex. चली, let us move to the next question on the screen, और यह लीजिए, आप लोगों का टाइमर. नहीं बादी ओके टाइम इस आप क्या लिखा हुआ है वें शी हर्ट दा न्यूस जब उसने न्यूस सुनी शी वाज लाइक डॉग विट टू टेज एक डॉग जब खुश होता है यह बता है इडम कहां से बने जब कोई डॉग खुश होता है तो अपनी टेल को बहुत मूफ करता है बहु अपनी जब आप यह बहुति जब खुश हो गया इसका मतलब क्या हो गया वें टॉग विट टू टेल्स का मेंनिग क्या हो गया वेरी हपी वैं शी हर दनी ऊडियोश शी वाईड़ एडी प्री में शिंटर व्योफ टीनों क्लियर हो गया है और आपकी जून से जॉइनिंग है you became what you acted like a dvb you were like a dog with two tails that means you were very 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 happy so what is the right answer the right answer is option number four let us move to the next question now and this is the next question on your screen so sorry let us move to the next question now and this is the next question on your screen now we have our fillers questions about idioms and phrases questions here now next category is that you have to tell me what word will come over here you have to focus on these questions because there is a lot of negative marking here so do these questions with a lot of caution okay so the time is up let us look at this question क्या लिखा हुआ है democracies generally elect their leaders by dash democracies जो होती है वो अपने leaders को कैसे elect करती है qualification से democracy का मतलब क्या होता है government of the people by the people for the people deeds से कि कैसा लोगों ने काम किया नहीं polling से yes, polling से ही होता है elections होते है दोग अपने polls देते हैं campaigning से लोगों को बताया जाता है लोगों में awareness create किये जाती है but election किस से होता है election तो polling से ही होता है that means option number a is the right answer चलिए अगले question पे आते हैं let us move to the next question now यह रहा अगला question आपकी स्क्रीन पे और यह रहा सारे students के लिए टाइम मार्ण आप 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 कॉस में किया लिखवा है Once an economically sound city introduced a series of reform measures Reform measures का meaning क्या होता है किसी ज़िसमें improvement लेके आना Reform का मतलब क्या होता है किसी ज़िसको improve करना लेकिन economy को improve करने से ज़्यादा Better word क्या है Economy के लिए हम कौन सा word ज़्यादा है Stevens कते है Revive the economy Revive the economy का मतलब क्या होता है Or смut meaning the economy economy को strengthen करने के लिए हम reform measures लेके आ रहे हैं यह दोनों words बहुत नियर बाय थे economy को improve करना या economy को strengthen करना economy को हम generally क्या करते हैं we revive it जो खराब situation हो गई है उसकी उस situation से हम उसे strengthen करते हैं और उसे अच्छी situation में लेके आते हैं the right answer is revive I know most are students improve mark किया होगा but students both of them could have been correct लिकन question कैसा आता है question आता है you have to choose the most appropriate सबसे जादा appropriate select करना है तो अगर में इन दोनों में इन दोनों में अगर में difference देखू हैं इन दोनों में comparison में करू तो which one is the most appropriate the most appropriate is revive तो हमारा सही answer क्या हो गया option number b let us move to the next question now और ये रहा अगला question अपकी screen पे और ये रहा timer ध्यान से करना negative marking ने होनी चेस वाले question में सभी की okay so the time is up और मुझे लग रहा है बहुत कम ही बच्चों ने इसका मुझे सही आंसर दिया होगा let us check it wounds go away wounds को मेंनी क्या है गाव गाव चले जाते हैं बट wounds अपने पीछे क्या छोड़ जाते हैं tension छोड़ जाते हैं pain छोड़ जाते हैं cut छोड़ जाते हैं नहीं वो क्या छोड़ जाते हैं वो उसके निशान छोड़ जाते हैं वो scars छोड़ जाते हैं so what is the right answer the right answer is option क्योंकि हमें वुंड से रिलेट करना है हमें मोस्ट इप्रॉपरीय एंसर बताना है वुंड खाला जाएगा निशान रह जाएगा निशान ही तो रह जाता है तो राइट आनसर क्या होगा अप्शन नमब दी चलिया अगले पूरा का पूरा अगर हम 16 पर हैं तो 25 क्वेशन हम कर पाते हैं जितने भी वेशन समाजे सेशन में कर भाएंगे और सारे के सारे बच्चे मुझे अपना स्कोर्स एक दम लास्ट में बताने वाले हैं चलिए अगले क्वेशन की तरफ हम आ जाते हैं और यह रहा अगला क्वेशन आपकी स्क्रीन पर अगे पर टाइम आप लेट आस लुक आड दिस क्वेशन नहुं क्या लिखा हुआ है डाश पाकेट्स ओफप्लर शांपू अर्बिंटियूटिट फ्री तू पीपल एक पॉप्लर शांपू को जो पाकेट्स हैं वो लोगों को एक दम फ्रीवी दिस्टिश्यू स्टिश्य इस्टिब्यूट किये जा रहे हैं in this apartment as a part of advertisement slash promotion exercise कैसे packets large packets fortified word meaning क्या होता है अगर में बूलो US में fortified milk मिलता है what do you mean by the word fortified fortified root word से बना है and that root word is fort fort का मीनिंग होता है किसी इसको strong कर देन 45 मिल का मतलब क्या है उसमें extra vitamins जाल दे गए है extra minerals जाल दे गए है उसको strong बनाने के लिए कि वो milk strong बन जाया है मतलब वो milk आपको जाबर से जादा vitamins और minerals दे सके तो fortified shampoo के packets तो नहीं न सांपल packets ही हम advertisements से लिए करते हैं so what is the right answer the right answer is option number B चले अगले question की तरफ हमारे कदम बढ़ चुके हैं और यह रहा अगला question जो कि थोड़ा सा difficult भी है और थोड़ा सा different भी आपको बताना है यह blank दिया हुआ है इस blank में से इन तीनों options में से कौन कौन सा phrase आ सकता है and your time has started okay so the time is up अब दोखो ऐसे वले questions में न हमारे पुरानी strategies work करेंगे याद है हमने connectors जब पढ़े थे जब हमने starters पढ़े थे तो मैंना आपनों को बताया था कि एक list of connectors होते हैं जो हमारे contradictory category होते है contradictory category का क्या मतलब है कि वो दो contradictory statements को ही connect करेंगे दो statements जो opposite बातें कर रहे हैं contradictory बातें कर रहे हैं conflict है उन दोनों में उन्हीं को connect करेंगे चलिए इसी basis पे इस वाले question को पह जड़ा हम नजर डालते हैं क्या लिखा हुआ है although in flow annual inflation rate हर साय का जो inflation rate है वो lower side 6% की तरफ है और वो lower side मतलब नीचे वाली side की तरफ है 6% की तरफ है अब although लग रहा है मुझे clear हो गया कि कैसा connector है contradictory connector है आगे दिखते हैं it has been steadily tending upwards since 2015 although नीचे की तरफ है लेकिन धीरे धीरे ऊपर जा रहा है 2015 से एक दम सही बात है दोनों contradictory है although वह नीचे की तरफ ही घूम रहा है लेकिन अगर 2015 से देखें वह उपर की तरफ भी मूफ कर रहा है contradictory statements हो गए मैं कह सकते हूं फर्स्ट यहां पर आ जाएगा अगला देखो ऑल्दो एन्वल इंफलेशन रेट हैस होवर्ड on the lower side of 6% ऐसा होता है हाला कि फिर भी Central Bank क्या कर रही है इन रीडिंग्स को consistent मान रही है कि उसका जो गोल था उससे एक रीडिंग्स जो एक अंसिस्टेंट है एकदम सही बात contradictory statement है मैं आराम से कर सकती हूं और नीचे की साइड है लेकिन Central Government क्या मान रहे है कि हमने जो गोल बनाया था उसके साथ consistent है उसके साथ mail मिलाब कर रहा है थर्ड वाला देखते हैं और दो inflation rate has hovered on the lower side of 6% growth forecast has been reduced यह दोनों तो same बात कर रहे हैं यहां पर भी क्या बोल रहा है यह दोनों तो contradictory statements बिल्कुल भी नहीं है तो हमारा answer क्या हो गया what is our right answer के वल के वल ऊपर वाले दो contradictory statements थे answer क्या हो गया option no.3 only one and two can come over here के वर first or second आसकता है कितने बचों का सही निकला या आंसर जल्दी से comment कर बताएं everyone okay let us move to the next question now यह रहा अगला question अपकी screen पे और यह रहा time and पिसला वाला सहीं निकला कोई दिकर नहीं यह वाला सभी का सहीं ना चाहिए 1 2 2 1 झाल झाल की तो टाइम इस अप्टाइम और हो चूका है लेट स लोकाइड इस नवादध स्क्वेशं को देखने कैंका लिखा हूआ है अफ्यू जाओ थोड़ शी साल पहले चाइनीज इनुवेशन का मतलब क्या था कॉपी कैस और काउंटर फीड शीज का मतलब दर बिल्कूल सेंज को कोपी कर दिया कुछ साल पहले तक क्या बात थी कुछ साल पहले तक यह बात थी कि चाइनिगी दुट कर रहा है यह से कॉंटरीख से लाइस से चाइना लेड़ द़ ऑड़ गॉर्ड ऑल्डेश्टिंग का मतलब था कि वो copy कर रहे हैं लेकिन फिर भी चाइना ने पूरे वर्ड को lead किया चाइना सबसे आगे रहा एक वेम सही बात है आगे दिखते हैं इस अलाउस एजाइल न्यूकमर्स विजनेस मॉडल्स ऑल्दो चाइना के इनोवेशन का मतलब है कि सब कुछ copy हो रहा है लेकिन फिर भी इससे क्या benefit हो रहा है इससे benefit यह हो रहा है कि newcomers आ रहे हैं विद एजाइल वर्ड का मतलब क्या होता है फ्लेक्सिबल फ्लेक्सिबल कंसेट के साथ कि वो कभी भी अपने आपको चेंज कर सकते हैं इंकम्बेंट्स का मतलब क्या होता है someone who holds an office जिसकी पास कोई office है तो यह क्या लाओ करता है नए newcomers आ रहे हैं जिनके नए business models है जो customer को अराम करने देते हैं to jump ahead of incumbents और वो इंकम्बेंट्स मतलब जो officers हैं इनसे आगे बढ़ रहे हैं चाइना में बहुत जल्दी आगे बढ़ रहे हैं then their counterparts in developed markets the quality is still shoddy quality भले ही अच्छी ना हो लेकिन फिर भी newcomers आ रहे हैं और यह अपने पुराने वालों से जादा आगे बढ़ रहे हैं चाइना में मतलब developed countries में थे वो progress नहीं कर पा रहे थे लेकिन जब वो चाइना में आ गए तो वो आगे बढ़ दे एकदम सही लग रहा है थड़ पढ़ते हैं अराउंd 77 बिलियन डॉलर्स अब वेंचर क्यापिटल इंवेस्मेंट पोर इंटू चाइनीज आंस चाइना कॉपी कर रहा है चाइना काउंटर फीड कर रहा है फिर भी इतना इंवेस्मेंट चाइना के पास आ गया एकदम कॉंट्राडिक्ट्री है है एकदम कॉंट्राडिक्ट्री है सो राइट अंसर क्या होगा ऑप्शन नमब फाइव और अबब सारे के सारे आप ला सकते हो कितने बच्चों का यह आंसर सही निकला है I doubt कि बच्चों का यह सही निकला है आप लोग कन्फ्यूज हो गए होगे बट कुछ बच्चों का दू बच्चों के बच्चों का इसे बहुत कोशिच रहती है कि मैं आप लोगों को हर तरह के कुछन में इतना कॉंट बना दू कि जब आपके एक्जाम में क्वेशंच आप लोग बहुत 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 अच्छे से इन questions को कर सकें चलिए अगले question की तरफ हम बढ़ते हैं यह रहा अगला question हमारी screen पे और यह रहा students आप सभी के लिए timer चलिए students your time is up let us look at this question now this question को देखते हैं क्या लिखा हुआ है when the audience started throwing rotten axe towards him चलिए अब लगा हुआ है तो मुझे इतनी clarity तो है मुझे इतने rules तो पता है कि no sooner नहीं आ सकता क्यूंकि no sooner के आगे जो word आता है वो कौन सा होता है no sooner के आगे जो word आता है वो than होता है hardly और scarcely के आगे जो word लाता है hardly हो या scarcely हो इन दोनों के आगे जो word आता है वो when होता है तो यह no sooner वाला तो automatically cancel हो गया क्यूं क्योंकि यहां पे जो आने वाला word था वो when था अगला देखते हैं no much before he stood up in no much before तो ग्रामरी गलत है not much before होता तब भी हम उसे consider कर सकते थे but no much before तो ग्रामर ही एकदम गलत है इसका मितलब मेरा second वाला भी गलत हो गया तीसरा वाला पढ़ते हैं he had hardly stood up एकदम सिवाते he had hardly stood up मुश्किल से वो उठा ही था कि audience ने उसकी उपर rotten x फेकना शुरू कर दिया hardly इस sentence को और कैसे लिख सकते थे एक तरीका तो यह लिखा हुआ है कि he had hardly stood up वो मुश्किल से उठा ही था जब audience ने उसकी उपर सड़े हुए अंडे फेकना शुरू कर दिया दूसरा तरीका क्या था दूसरा वे हम कैसे लिख सकते थे इसी sentence को अगर आपको पता हो inversion वाला rule inversion वाला rule क्या कहता है अगर आप किसी adverb से sentence start करते हो if you start a sentence with an adverb तो उसके आगे हमेशा वर्ब आती है तो दूसरा तरीका ये भाई sentence को लिखने का hardly had he stood up hardly मुश्किल से वो खड़ा ही हुआ था when the audience और पूरा का पूरा sentence when the audience started throwing rotten heads to her day मुश्किल से वो खड़ा ही हुआ था कि audience ने उसकी उपर सड़े हुए अंडे फेकना शुरू कर दिया यहां तो ऐसे लिख दो he had hardly stood up और अगर hardly को पहले लगा रहे हो hardly से sentence को start कर रहे हो तो यहां पे क्या आएगा यहां पे वर्ब आना जरूरी ही जरूरी है यहां पे helping verb definitely आएगी ही आएगी I hope सभी के सभी students का यह answer सही लिखला होगा so हमारा सही answer क्या हो गया our right answer is option number one that is only and only C केवल औ केवल आप C को यहां लगा सकते हो so students we have practiced 20 questions today जल्दी से सारे के सारे students मुझे अपना score बताएंगे tell me your scores एसाब 20 में सापके कितने सही हुए मेरा यह मानना है अगर आपके 15 से जादा सही है that means you are progressing आप सही direction में जा रहे हो और आप महनत कर रहे हो लेकिन अगर 15 से कम सही है then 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 you need to work hard तब आपको बहुत महनत करने की जरूरत है नहीं महनत तो दोनों ही cases करने की जरूरत है लेकर 15 से अच्छा वाला score एक अच्छा score नहीं है 15 से उपर आप लोगा score definitely होना ही होना चाहिए चलिए आप कुछ questions जो हम आपको homework में दे रहे हैं जल्दी से इस question का सभी के सभी students screenshot लेंगे take the screenshot of this question everyone fast this one this one ये questions हम अपने अगली class में discuss करने वाले हैं we will discuss these questions in our next class students एक बहुत important information है सभी बच्चों के लिए कि IBPS PO में जादा time नहीं रखा है और अगर हमें एक बहुत dedicated way में बहुत focused way में तयारी करनी है then we require support from the best educators of the country क्योंकि उन्हें पता होता है exactly क्या पढ़ाना है कैसे पढ़ाना है और दो महीने के time में चीज़ों को कैसे complete करवाना है तो मेरा suggestion सभी के सभी बच्चों को यही है कि Unacademy Plus का subscription ले लीजिए बहुत economical रखा गया है आप लोगों के लिए केवल केवल cost को हम लोग bear कर रहे है अगर आप 12 months का या 6 months का subscription लेते हैं तो आपके लिए बहुत कम cost का वो पढ़ता है और IBPSPO का exam दो महीने बाद ही है आप लोगों के लिए और ये code मत भूलना इस code को लगा दोगे 10% discount मिल जाएगा तो में बहुत अच्छी से पता है student life में बहुत पैसे की बहुत कमी होती है we have a very limited amount of money with us तो इसी लिए 10% discount लेना मत भूलना NB life code ज़रूर लगा देना 10% discount आप सभी को मिल जाएगा okay students so we are ending the session now अब हम कल आज भी मिलेंगे हम शाम को 6 बज़े फिर से मिलने वाले है बहुत सारी बहुत सारी important vocabulary हम discuss करने वाले है बहुत सारे words वो top thousand CDs आपनोंको करनी ही करनी है 6 बज़े exactly सारे के सारे बच्चे मुझे अब यहीं पर मिलने वाले है we will discuss a lot of lot of words today and a very happy independence day to all of you सभी को बहुत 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 happy independence day and share this video, like this video thank you everyone और comment कर दीजए अब कोई भी doubt हो telegram channel or group telegram channel हमारा Unacademy Stories Vault है English with Nimisha Bansal भी है वहाँ पर आपको इसका PDFs class के just बात मिल जाएगा thank you everyone अचा तीन sentences अभी लोग मिलके बोलेंगे 1, 2, 3 and go English is a very easy language I am very good at English and I will clear banking exam definitely by the next year thank you everyone stay blessed, bye bye, take care and tata